नमस्कार दोस्तों, आपका इस वीडियो में स्वागत है। मेरा नाम है कृतिका और आज इस वीडियो में हम आगे बढ़ रहे हैं अपनी बलोखरा सीरीज़ के साथ में। अभी ये लेक्चर जो है थर्टी एट है और जो आपका चैप्टर बलोखरा की अगर हम बात करें तो उसका ये एटीन्थ चैप्टर है जो कि Tourism है, राइट। अगर आप लोग नए हैं तो आपको मैं बताना चाहती हूँ कि HP GK का एक इंपॉर्टेंट सोर्स माना गया है the Wonderland written by mister Jagmohan Balokhra. उसी को हम यहाँ पर समअप कर रहे हैं, कुछ उसमें कॉम्प्रहेंसिव एडिशंस करके और बुक से और नोट से और जो जो चीज़ें इसमें रह गई हैं। सो, आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें आ, हम लोग ना सिर्फ प्री पर्सपेक्टिव से चीज़ें देखने वाले हैं, बहुत सारा मेंस का आ, जो मटेरियल है आपको यहाँ पर मिलने वाला है। सो इसको वीडियो को एंड तक देखिएगा, राइट। अगर आपके किसी भी तरीके के क्वेश्चन हो आप अकेडमी के नंबर पर कॉल कर सकते हैं, मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो देखते हैं कि आज की वीडियो में हम क्या देखेंगे। फर्स्ट इज सिग्निफिकेंस, जो आपका Tourism है उसका क्या सिग्निफिकेंस है इकोनॉमिक ग्रोथ में, उसके अलावा जो लोग हैं उनके ऊपर किस तरीके का इम्पैक्ट पड़ रहा है। Tourism अब उसमें तो कुछ खास दिया नहीं गया था बलोखरा में, इसलिए हम Tourism Policy को भी इसके साथ में ही पढ़ने वाले हैं। मेंस में किस तरीके के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, तो बिल्कुल डायरेक्ट नहीं दिखते हैं, थोड़े इनडायरेक्ट, जिसमें आपको अपना थोड़ा क्रिएशन क्रिएटिव थिंकिंग यहाँ पर यूज करना पड़ेगा, वैसे से क्वेश्चंस हैं। पोटेंशियल क्या है uh, हिमाचल का Tourism में, देन इज चैलेंजेस किस तरीके के फेस कर रहे हैं, एंड फाइनली जो भी इनिशिएटिव आपकी गवर्नमेंट ले रही है Tourism को प्रमोट करने के लिए, राइट। सो इन लेक्चर्स के पीडीएफ आपको हमारी ऐप पर मिलते हैं, जिसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको और भी बहुत सारे कोर्सेज मिलते हैं जहाँ पर फ्री और पेड मटेरियल दोनों ही अवेलेबल है, so do check it out, right. उसके अलावा एक टेस्ट सीरीज भी चल रही है, इसमें आपको 1500 प्लस Himachal GK के ऊपर क्वेश्चंस मिलते हैं, साथ में उसके वीडियो एक्सप्लेनेशंस हैं और एक साल के हिमाचल के करंट अफेयर्स भी हैं, so do check it out as well, right. So चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Tourism की। अब देखिए Tourism का पोटेंशियल तो है ही हमारे पास में। फर्स्ट इज हिमालयन स्टेट्स हैं, तो ब्यूटी के नाम पे we have nature, a lot of nature, so एक अच्छी डेस्टिनेशन बन जाती है। उसके अलावा हम देखते हैं कि uh, पहले जो है इसको सिर्फ काइंड ऑफ समर डेस्टिनेशन हम देखते थे कि हाँ जब गर्मियाँ होती है तभी जाते हैं क्योंकि ठंडा मौसम है ऊपर, लेकिन अब हम देखते हैं कि विंटर विंटर आपके कार्निवल्स चलते हैं या फिर स्नो बोर्डिंग है, स्नो स्केटिंग है, ये सारी चीज़ें भी सीन uh, में जब से आई हैं तब से इसको एज ए विंटर डेस्टिनेशन भी बनाया जा रहा है। सीजनल नहीं रख रहे हैं हम कि सीजनल uh, जो है Tourism यहाँ पर देखने को मिले। सो, यही वाली बातें हम इसमें करेंगे कि किस तरीके से ये Tourism को हम प्रमोट करेंगे, और पॉलिसी, पॉलिसी यानी कि क्या हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं, गोल्स हैं और क्या हमारी स्ट्रैटेजी रहेगी जो भी हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको अचीव करने के लिए। अभी 2019 में आपकी लेटेस्ट Tourism की पॉलिसी आई थी, इससे पहले 2013 में आई है, 2005 में भी आई है, तो अभी लेटेस्ट जो है 2019 की है, उसे हम इस वीडियो में देखेंगे। सो, आगे बढ़ने से पहले हम थोड़े से सर्किट्स देख लेते हैं। अब ये मैं सिर्फ इसलिए कवर कर रही हूँ क्योंकि आपकी वंडरलैंड में दिया गया है, उसमें बेसिकली ट्रैक्स के बारे में बताया है कि कैसे आप कौन-कौन से ट्रैक्स देख सकते हैं, वहाँ पर कौन से इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं घूमने के लिए, या फिर कौन से टेम्पल्स हैं जिन्हें आप विजिट कर सकते हैं। ये ऑलरेडी हमने कहीं ना कहीं कवर कर दिए, जैसे टेम्पल हमने आर्किटेक्चर में कवर कर दिए थे, प्लेसेस हमने अलग से वीडियो किया था important places in Himachal, so ये ऑलरेडी कवर हो चुका है। इसकी वजह से थोड़ा सा इसको जल्दी से बता देती हूँ मैं, उसमें कुछ खास है नहीं इंपॉर्टेंट, इसीलिए। तो जैसे धौलाधार सर्किट है, अभी ये इस तरीके से इसमें इंपॉर्टेंट जो भी आपकी डेस्टिनेशंस हैं जहाँ जहाँ आप जा सकते हैं वो दिए गए हैं। धौलाधार रेंजेस के नाम पर इसको नेम किया गया है। Then is Sutlej circuit, tribal circuit and finally आपका ब्यास सर्किट। सो इनको if you want to go through it once एक बार देख लीजिएगा, वैसे इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है नहीं। फिर क्वेश्चन देख लेते हैं फाइनली मेंस में किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है explain the details about various promotional themes of tourism in Himachal Pradesh and the discuss the concept of eco tourism with with context of the sustainable development. So ये आपका जो 2020 में एच एस था उसके जी एस थ्री में क्वेश्चन पूछा गया था। एच एस 2019 की अगर हम बात करें तो वहां पर पूछा गया था कि गवर्नमेंट ने कौन से इनिशिएटिव्स लिए हैं for the improvement of socio culture aspects of tourism और क्या इन्होंने हेल्प किया है। सो, ये आपका क्वेश्चन है। और क्वेश्चंस अगर हम देखते हैं तो Tourism किस तरीके से इकोनॉमिक ग्रोथ में हेल्प करता है uh, Himachal Pradesh की, and the condition of symbiotic relation between tourism and atmosphere, ये सिम्बियोटिक रिलेशनशिप क्या होता है। Then is the positive and the negative implications of tourism in Himachal Pradesh. So इस तरीके के हम क्वेश्चन देखते हैं। इनको अभी मैं ऐसे ही छोड़ रही हूँ क्योंकि वीडियो में आप बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे, आपको समझ आएंगी थीम बेस्ड Tourism क्या है। बाय दी एंड जो चीज़ें रह गई हैं एक बार फिर से डिस्कस कर लेंगे कि जब आप ये क्वेश्चन लिखेंगे तो किस तरीके से लिखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि कौन सा डिपार्टमेंट इसके लिए यहाँ पर रिस्पॉन्सिबल है। तो देखिए जो आपका Tourism है ये कोई नया फिनोमिनन तो है नहीं, बहुत पुराना है। ह्यूनसान ट्रैवलर्स हम इतने सारे पढ़ते हैं, देन आपके इब्न बतूता है, तो बहुत सारे लोग आया करते थे, जाया करते थे। उस वक्त पासपोर्ट तो नहीं होते थे, मुद्राएं होती थी, तो Tourism बहुत पुराना कॉन्सेप्ट है। सो, आपका 1958 में अलग से एक सेपरेट डिपार्टमेंट बनाया गया सिर्फ Tourism के लिए। फिर 1966 में फील हुआ कि नहीं कुछ और भी चाहिए, तो इंडियन Tourism डेवलपमेंट कॉरपोरेशन बनता है। एंड then is finally 1967 में एक अलग से फुल फ्लेज मिनिस्ट्री सिर्फ डेडिकेटेड इसके लिए बन जाती है, that is the ministry of tourism and civil aviation. So वो अलग से बन जाती है। इसी तरीके से हिमाचल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो सारा ये मैनेजमेंट है ये Himachal Pradesh tourism development corporation देखता है। ये जो भी आपका इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है, देन इज इनकी जो लाइन ऑफ होटल्स है वो भी अलग से जो आपके गवर्नमेंट होटल्स रहते हैं उनको देखते हैं, उनमें जो भी आपकी सर्विसेज हैं, केटरिंग, अकोमोडेशन, ट्रांसपोर्ट, ये सारी चीज़ें आपकी डीपीटीटीसी देखता है, राइट।
फिर फाइनली हम बात कर लेते हैं Tourism Policy की। अब इसमें जो डायरेक्ट क्वेश्चन अगर आ गया तब तो आपको आगे देखेंगे हम विजन है, स्टेटमेंट्स हैं, ऑब्जेक्टिव्स हैं, ये वाली सारी चीज़ें लिखनी पड़ेंगी। लेकिन हमने एक और चीज़ क्या देखी कि डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है। सो सबसे पहले हम देखेंगे कि ये थीम बेस्ड, हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, थीम बेस्ड डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं क्या, ठीक है। तो कुछ चीज़ें टर्म्स देख लेते हैं। Eco Tourism है, agro organic tourism, snow tourism, lake adventure, pilgrim, cultural and heritage, then is आपका फिल्म है, देन इज हम लास्ट में जो है ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं पॉलिसी। तो पॉलिसी क्या एम करती है कि ये हमने जितने भी Tourism देखे इनकी एक होलिस्टिक डेवलपमेंट की जाए स्टेट में। क्यों की जाए? क्योंकि Tourism एक अच्छा रेवेन्यू यहाँ पर अर्न करके देता है। जैसा आप देख सकते हैं स्टेट जीडीपी का 7%, दैट इज क्वाइट सिग्निफिकेंट, यहाँ पर कंट्रीब्यूट किया जाता है बाय दी Tourism. अब यहाँ पर अगर हम 2014 से 19 तक की भी बात करते हैं तो जो आपका नंबर है that has seen a huge rise, जो आपके Tourism यहाँ पर आना शुरू हुआ है, टूरिस्ट आते हैं। सो, इसी को एक्सेलरेट हमें करते रहना है क्योंकि वो हेल्प करता है आपकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट में। देन uh, जो एक मेन स्ट्रीम कल्चर है उससे uh, तालमेल बना रहता है, हम अपनी जो हेरिटेज है, कल्चर है, उसको भी यहाँ पर शोकेस कर सकते हैं। सो, जो मेन ऑब्जेक्टिव है पॉलिसी का वो क्या है, यहाँ पर कुछ कीवर्ड्स हैं जो आपको जब आप क्वेश्चन लिखेंगे तो अगर ये लिखेंगे तो ऑब्वियसली आपका एक अच्छा होल्ड दिखेगा क्वेश्चन पे, जैसे कि आपका Tourism डाइवर्सिफिकेशन है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, थीम बेस्ड डेवलपमेंट है, राइट। तो Sustainable tourism होता क्या है सबसे पहले ये देखते हैं। जो Tourism दोनों पार्टीज को, जो आपकी होस्ट स्टेट है उसको भी और जो टूरिस्ट आ रहे हैं उनको भी बेनिफिट करे, यानी कि जो लोकल लोग हैं उनको भी, उनको भी यहाँ पर फायदा होगा, वेयर जो ट्रैवलर है उसको भी यहाँ पर कुछ सीखने को मिल रहा है या फिर वो आके एंजॉय कर रहा है, तो वो दोनों को फायदा होगा। सो, जब हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात करते हैं, ये आपके सारे सस्टेनेबल गोल्स हैं, इनमें से आप कोट कर सकते हैं कि जो गोल 8 है और गोल 12 है ये यहाँ पर अचीव हो रहा है बाय दी Tourism. कैसे? जो आपका decent work and economic growth की हम बात करते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक फॉरवर्ड और बैकवर्ड लिंकेज होता है, यानी कि जैसे आपका यहाँ पर एक ट्रैवलर आता है, राइट, वो यहाँ पर एक होटल में रुकता है। अब होटल के लिए जो फॉरवर्ड लिंकेज हो गई, जैसे आपके कैब से आएंगे वो जो ट्रांसपोर्ट है वो सारी चीज़ें, वेर इज बैकवर्ड लिंकेज हो गई जो वहाँ पर केटरिंग देंगे या वो दूध यूज़ करेंगे, तो वो आसपास की जो मार्केट है वो क्रिएट होना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट जनरेट होता है। सेम वे आपका जैसे गोल 12 है तो यहाँ पर भी हम रिस्पॉन्सिबल कंजम्पशन एंड प्रोडक्शन की अगेन यही बात कर रहे हैं, ठीक है। तो जब भी आप एक आंसर लिखते हैं और आप गोल 8 और गोल 12 लिख देते हैं, that will add colours to your answer, right. Next is eco tourism. Eco tourism क्या होता है? यानी कि जो हमारी बायोडाइवर्सिटी है, since we are a Himalayan state, हमारे पास में बायोडाइवर्सिटी काफ़ी ज़्यादा है, ecosystem, environment, इन सबको हमें अच्छे से बचा के भी रखना है, इनको भी प्रिजर्व करना है, वेयर इज Tourism जो है उसको भी प्रमोट करना है। इसके लिए हम बहुत अलग अलग एक्टिविटीज़ को यहाँ पर देखते हैं। बर्ड वॉचिंग है, ट्रैकिंग है, eco trails, nature parks, eco huts and camping. So इस तरीके की एक्टिविटीज़ के ऊपर जो है इसे प्रमोट किया जा सकता है। एग्रो या फिर organic tourism, since we know लोगों में अवेयरनेस काफ़ी ज़्यादा आ रही है, इसमें केमिकल ज़्यादा हैं, ये सब चीज़ें, so they are going towards again organic things. अब इसका फ़ायदा उठाया जा सकता है। People ought to go to the farms और द ऑर्चर्ड्स जो हैं, ऐसी जगह पे जाना चाहते हैं जहाँ पर आसपास ग्रीनरी हो, सो वहाँ पर उनके रहने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर uh, बनाना पड़ेगा। ये सारी चीज़ें हम चैलेंजेस में देखेंगे कि किस किस तरीके की चीज़ें यहाँ पर की जाएगी। Then is snow tourism. अब ये तो we naturally we have it, ये अट्रैक्ट करता है बहुत सारे टूरिस्ट को। इसमें ज़रूरी नहीं है कि आपको स्नो ट्रैकिंग या ये सब की ज़रूरत भी पड़ती है। आप पहली बर्फ़बारी शिमला में देखते हैं और चंडीगढ़ पंजाब जो है वहाँ से ट्रैफिक हमें देखने को मिलता है। So snow tourism. Then is lake tourism. Lake के आसपास में आपके फिश फार्म्स खुलते हैं या वाटर स्पोर्ट्स है, आपकी activities river rafting, white river rafting, ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पर करवाई जाए। जो लेक है उसके पास में ओवरनाइट कैंपिंग, इस तरीके की चीज़ें। फिर आता है एडवेंचर Tourism. ये उन लोगों के लिए स्पेशली जो इस तरीके के रिस्की काम आ, कर, मतलब इनमें इंटरेस्ट लेते हैं। जैसे अब आपका बीर बिलिंग की मार्केट है, वहाँ पे पैराग्लाइडिंग बहुत अच्छे लेवल पर की जाती है। सो ये उन लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए जो इस तरीके का पैशनेट या रिस्क टेकिंग एडवेंचर करना चाहते हैं। Then is pilgrimage tourism. अब हिमाचल में हमें बहुत सारे रिलीजन देखने को मिलते हैं, आपका Buddhism, then Sikhism, then is your Hinduism after all. So इस तरीके से वहाँ पर बहुत सारे श्राइन्स हैं, सेक्रेड प्लेसेस हैं जहाँ पर लोग विजिट करने के लिए जाते हैं। वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है, लोगों के रहने के लिए जो है फैसिलिटीज़ देनी है। तो ऐसा नहीं है कि वहाँ पे सिर्फ आपके रिलीजियस फेथ वाले लोग ही जाते हैं, जो लोग हिस्ट्री में इंटरेस्ट रखते हैं वो लोग भी वहाँ पर जाते हैं। तो उसके आसपास में हम म्यूजियम डेवलप कर सकते हैं, हिस्ट्री बता सकते हैं, right. Then is cultural and heritage tourism. So इसमें तो बहुत सारी चीज़ें आपकी कुल्लवी टोपी, सिरमौरी लोई, देन आपका किन्नौरी शॉल है, तो इस तरीके के बहुत सारे, ये सारा हमारा कल्चर एंड हेरिटेज Tourism में आता है। Next is health and wellness tourism. अब आयुष पॉलिसी के बारे में भी आपने सुना होगा। तो अभी क्या है, लोगों में इतनी अवेयरनेस आ चुकी है कि वो प्रिवेंटिव मेजर्स पे ज़्यादा जा रहे हैं कि बीमारी होने का वेट नहीं करना है, उससे पहले उसको प्रिवेंट किया जाए। इसी की वजह से फॉलोइंग आयुर्वेदा, योगा, तो इसका फ़ायदा भी हम यहाँ पर उठा सकते हैं। योगा, आपके कैंप्स जो हैं उनको बनाया जा सकता है, वेलनेस सेंटर्स हैं, आयुर्वेदिक स्पाज हैं, या फिर हॉट स्प्रिंग्स हैं बहुत सारे हिमाचल में, जैसे कि आपके तत्ता पानी है, देन इज मणिकरण। वहाँ पे लोग होली डिप लेने के लिए तो जाते हैं, but those waters have some curative properties, किसी तरीके के जो रोग हैं वहाँ पर जाकर मिट जाते हैं। वहाँ पर हम प्रॉपर एक इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा कर सकते हैं, बाथ्स बना सकते हैं, जिसको वहाँ पर Tourism को अट्रैक्ट करने के लिए यूज़ किया जा सकता है। Then is film tourism. After all we have the location and everything. बहुत सारे uh, जो अभी भी ऑलरेडी शूटिंग वगैरह तो की जाती है, लेकिन उनको और ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़, डेस्टिनेशन मार्केटिंग, इस तरीके की चीज़ें हम वहाँ पर uh, कर सकते हैं। Next is M I C E tourism, यानी कि अभी जो है आपका लॉकडाउन, उसमें ये हैशटैग भी वायरल हुआ था, वर्क फ्रॉम माउंटेन्स। सो ये वाले जो कॉन्सेप्ट्स हैं ये कितने ज़्यादा यूज़ किए जा सकते हैं। तो जैसे आपकी मीटिंग्स, इंसेंटिव, कॉन्फ्रेंस या एग्जीबिशन, ट्रैवल्स, ये सारा का सारा हम मैनेज कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए वही है, हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए। फिर आपका लोग वाईफाई के बिना तो काम नहीं कर पाएंगे, वाईफाई की जो आपकी सारी सर्विसेज हैं, उसके अलावा अब रहेंगे भी तो खाना भी खाएंगे, रहेंगे, ट्रैवल भी करना होगा, ट्रांसपोर्ट भी करना होगा। सो ये सारी की सारी जो हमें फैसिलिटीज़ है ये उनको देनी है and these people will be attracted here, right. अगर हम बात करते हैं पोटेंशियल्स की तो बहुत सारे आप देख सकते हैं, लाहौल स्पीति, शिमला, किन्नौर, इनमें हम ऑलरेडी परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन पोटेंशियल बहुत ज़्यादा बड़ा है। सो, इसी पोटेंशियल को अटेन करने की बात इस पॉलिसी में की गई है। फिर आता है आपका विजन एंड मिशन स्टेटमेंट जो इस पॉलिसी का है। वो क्या है कि हम चाहते हैं कि हिमाचल एक ग्लोबल Sustainable tourism की डेस्टिनेशन बने, जिसका हम पूरा फ़ायदा उठा सकें, जो हमारी इंक्लूसिव ग्रोथ में हेल्प करे, राइट। तो ये word global sustainable tourism destination ये याद रखना है, because you have to use it अगर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। Then is your inclusive and sustainable tourism economy, tourist का एक्सपीरियंस अच्छा होना चाहिए, प्राइवेट सेक्टर को पार्टिसिपेट करने की ज़रूरत है, इनोवेशन उनको दिखानी पड़ेगी। जैसे कि आपको पता है एयरबीएनबी है ना, उन लोगों ने क्या किया, उन्होंने उन्होंने एक सिंपल सा आइडिया यूज़ किया कि जो अब यहाँ से कंक्रीट में से लोग रहने के लिए जाते हैं वो फिर से होटल्स में नहीं रहना चाहते, they are looking for eco huts, they are looking for home stays, जो आपकी मेन सिटी है उसे थोड़ा दूर रहना चाहते हैं। तो सेम वे आपकी इस तरीके की इनोवेशंस प्राइवेट सेक्टर में से इंपॉर्टेंट है ताकि वो वहाँ पर टूरिज्म को हेल्प कर सके। गोल्स की अगर हम बात करें तो गोल्स वही है, हमें हिमाचल को एक इंटरनेशनल ब्रांड बनाना है, प्राइम फोकस हमारा सोशियो इकोनॉमिक ग्रोथ पर रहना चाहिए, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन पर रहना चाहिए। सो, इस तरीके से आपने ये गोल्स देख लेने हैं एक बार, क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए एंड देन इज आपका सेक्टर uh, जो है आपका प्राइवेट सेक्टर है उसका पार्टिसिपेशन होना चाहिए। ये मैंने आपके लिए लिखे हैं क्योंकि अगर डायरेक्ट क्वेश्चन आए तो आपने इसको ऐसे पढ़ लेना है कि किस तरीके से स्ट्रैटेजीज हैं, किस तरीके से ऑब्जेक्टिव्स हैं और क्या क्या हम यहाँ पर कर सकते हैं। यूजुअली मैंने आपको जो टर्म्स हैं वो बता दी। अब बात करते हैं क्वेश्चंस के ऊपर कि किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। ये आपको पीडीएफ मिल जाएगा, आपने पीडीएफ में इसको पढ़ लेना है। अब क्वेश्चन कैसे आते हैं, negative impacts, positive impacts, then is environment के साथ में किस तरीके के सिम्बियोटिक रिलेशनशिप है। सो, पहले आते हैं आपके नेगेटिव इम्पैक्ट्स ऑफ टूरिज्म। अब इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था, राइट। सो कुछ कुछ आपके दिमाग में होंगे भी, लेकिन आपको कॉन्क्रीट पॉइंट्स वहां पर लिखने के लिए होने चाहिए, जैसे destruction of nature and habitat loss. Then आगे आपका जो रिसोर्सेज हैं एरिया के उनके ऊपर बहुत प्रेशर पड़ता है आपका, जैसे वाटर है, फूड है और फैसिलिटीज़ हैं, उनके ऊपर pressure. Then is loss of cultural identity, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे आपने हमने मेंस का क्वेश्चन भी देखा था कि हम अपनी सोशियो कल्चर आइडेंटिटी को बचाना चाहते हैं, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, क्यों? क्योंकि मेन स्ट्रीम कल्चर को देखते हुए बहुत सारी और एक्टिविटीज़ की जाती हैं। जो लोग हैं उन्होंने वेस्टर्न आपके कपड़े पहनना शुरू कर दिया। जैसे किन्नौर है, पहले वहाँ पे वो जो ये फेरे वाला कल्चर है कि सात फेरे लेने हैं, ये नहीं होता था, उनकी अपने टाइप ऑफ मैरिजेस होती थी, लेकिन उन्होंने देखा कि मेन स्ट्रीम कल्चर में ये सब हो रहा है तो वो भी वहाँ पर होने लगा।
ठीक है। Then is growth of aggression and crime rates, जो आपके लोकल्स हैं, टूरिस्ट हैं, उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट रहता है, women are not very safe. Congested human and vehicle traffic, ये तो हमने अभी कोविड जैसे ही रिस्ट्रिक्शंस हटे और जो आपका परमाणु वाला पूरा हाईवे है वो फुल हो गया, सो दैट इज व्हीकल, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है वहाँ पर। Next is increase price of goods and services, ये सबको पता है, सौ रुपये की मैगी भी अगर आपको ऊपर ट्रैक पे जाके खानी होगी तो आपको खानी पड़ेगी, तो इस तरीके से जो प्राइसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर गए हैं। डिपेंडेंस ऑन Tourism, ये बहुत एक अच्छा पॉइंट है अगर आप वहाँ पर लिखेंगे। जैसे नेपाल है, अभी नेपाल में क्या हुआ कि उनका काफ़ी ज़्यादा Tourism के ऊपर डिपेंडेंस था, 2015 में अर्थक्वेक आता है, Tourism रुक गया, उसकी वजह से उनकी इकॉनमी पे काफ़ी बड़ा झटका लगा। सेम वे इजिप्ट में भी हुआ और उनकी इकॉनमी को भी यहाँ पर ये लगा। तो पूरी तरह से डिपेंडेंट नहीं होना है बेसिकली। इंक्रीज पॉल्यूशन, ये तो हमें पता ही है, चाहे आपका सीवेज है, नॉइस, लाइट, प्लास्टिक, हर तरीके का हमें वहाँ पर देखने को मिलता है। Last is destruction of historical monuments and natural landmarks, so ये भी आपने यूजुअली uh, देखा होगा। Then comes the challenges for tourism in Himachal Pradesh. So दो ये जो नेगेटिव हैं इम्पैक्ट्स, इन ये भी आपके काइंड ऑफ चैलेंजेस ही हैं। हमें इसका बैलेंस मेंटेन करना है, जो पॉपुलेशन पोल्यूशन है उसको uh, अच्छे से मैनेज करना है, डिस्ट्रक्शन नहीं होने देनी है, डिपेंडेंट नहीं होना है Tourism पे। तो ये भी चैलेंजेस हैं, लेकिन और चैलेंजेस क्या हैं? तो आगे आपका इंफ्रास्ट्रक्चर, जो मैं जो भी मैंने बात की कि हमने वर्क फ्रॉम माउंटेन्स हैं, तो उसके लिए हमें कॉन्फ्रेंस हॉल्स चाहिए, हमें इस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए। देन पिलग्रिमेज में हमने देखा कि हमें जो भी आपके बाथ कैबिन्स है, आपके ये जो हॉट स्प्रिंग्स हैं वहाँ पर वो चाहिए, तो इंफ्रास्ट्रक्चर आ गया। Then is management of resources, जो लोकल्स है वो एक्सप्लॉइट ना हो किसी भी तरीके से। देन इज ट्रांसपोर्ट, अब रोड्स जो हैं, बहुत सारी ऐसी जगहें भी हैं जो अभी एक्सप्लोर नहीं हुई हैं, हम एक आगे स्कीम भी देखने वाले हैं जो अभी बजट में लॉन्च की गई थी। सो, वहाँ पर हमने पहले तो वहाँ पर ट्रांसपोर्ट रोड्स पहुँचेंगे, उसके बाद में सारी चीज़ें जाएंगी। फिर सिक्योरिटी, अगेन जो हम बात कर रहे हैं कि कॉन्फ्लिक्ट रहता हो जाता है आपके टूरिस्ट के बीच में और लोकल्स के बीच में, वो कम हो, जो विमेन हैं उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करना है। देन फाइनली जो लोकल्स हैं उनमें स्किल डेवलपमेंट, जैसे हम अगर बीर बिलिंग की बात करते हैं तो लोगों ने वहाँ पर सीखा ना कि किस तरीके से पैराग्लाइडिंग करवानी है और जो आसपास मार्केट है वो डेवलप हुई, तो स्किल डेवलपमेंट की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है, अवेयरनेस की ज़रूरत है। फिर हम बात करते हैं आ, कुछ पॉलिसीज़ की, कुछ इनिशिएटिव जो आपकी गवर्नमेंट ने लिए हैं। एक स्कीम जो है उसका नाम है Nayi Rahein Nayi Manzilen. अब इसमें क्या है, इसमें वो जगह जो अभी छुई नहीं गई हैं, जो दूर हैं टूरिस्ट की रीच से, वहाँ पे उनको डेवलप किया जाएगा, इंफ्रास्ट्रक्चर दिया जाएगा, सारी फैसिलिटीज़, रोड्स ये सब पहुँचाया जाएगा। ये आपके बजट में इसको 50 करोड़ भी यहाँ पर दिए गए हैं। तो फर्स्ट फेज तो आपका बीर बिलिंग है, फिर चांशल है शिमला में, and then final Janjehli area जो मंडी में है उनके ऊपर टूरिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से उसको और डेवलप करने की बात की जा रही है। Then is Swadesh Darshan scheme, इसके अंडर जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर पैसा सेंक्शन किया गया है, किस चीज़ के लिए? हिमालयन सर्किट डेवलप करने के लिए Himachal Pradesh में। और क्या यहाँ पर एक पिलग्रिम ट्रांसपोर्ट सिस्टम बनाने की भी बात की जा रही है ऊना में, जो आपका माँ चिंतपूर्णी टेम्पल है अंडर प्रसाद स्कीम। सो इस तरीके की चीज़ें आप लिखते हैं जब आप लिखने वाले हैं कि किस तरीके के इनिशिएटिव गवर्नमेंट ले रही है। अगर सो ये था आज का लेक्चर। फाइनली हम यहाँ पर क्वेश्चंस देख लेते हैं जैसा मैंने प्रॉमिस किया था। तो ये तो आपको समझ आ गया होगा कि अभी थीम्स ऑफ Tourism क्या है, concept of eco tourism, sustainable development किस तरीके से। देन uh, हम बात करते हैं कि किस तरीके से इंप्रूव किया जाए सोशल कल्चरल एस्पेक्ट्स को Tourism के हिसाब से। सो, इसमें हम बहुत सारी चीज़ें करते हैं, जैसे बहुत सारे फेयर्स होते हैं उनको इंटरनेशनल uh, या नेशनल दर्जा दिया जाता है। क्यों दिया जाता है? क्योंकि हम अपने सोशियो uh, हमारा जो कल्चर है उसको बचाना चाहते हैं। देन आपके नाटी की गई, आपने कुल्लू के दशहरे में याद होगा आपको, तो रिकॉर्ड बनाया गया। क्यों? तो यही है कि हम अपने कल्चर को शोकेस करना चाहते हैं, मेन स्ट्रीम से उतना ज़्यादा उसको अफेक्ट नहीं यहाँ पर पड़ना चाहिए। नेक्स्ट हम देखते हैं इकोनॉमिक ग्रोथ, Tourism किस तरीके से कंट्रीब्यूट करता है। तो मैंने बताया अभी seven percent. I am giving you just the idea, उसके बाद में तो आप लिख ही सकते हैं। फिर condition of symbiotic relation between tourism and atmosphere. So इसमें uh, क्या है बेसिकली आइडिया, सिम्बियोटिक रिलेशन क्या होता है कि जो आपका Tourism है वो एनवायरनमेंट को भी हेल्प करेगा, यानी कि जैसे वो आए यहाँ पर एक जो रेवेन्यू है वो जनरेट हुआ, जो रेवेन्यू जनरेट हुआ वो वापस से आपके Tourism में ही, एनवायरनमेंट के ही ऊपर लग गया और फिर वहाँ पे और Tourism आए। सो एक दूसरे को वो बेनिफिट कर रहे हैं, इस तरीके की कंडीशन को हम यहाँ पर सिम्बियोटिक रिलेशन कहते हैं। Positive and negative implications of हम Tourism हम लोगों ने देख लिए। सो दैट इज इट. जाने से पहले मैं आपको भी दो क्वेश्चन देना चाहती हूँ। एक क्वेश्चन रहेगा कि क्या इम्पैक्ट्स हैं स्टार्टअप्स के और जो आपके टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स आ रही हैं उनके Tourism के ऊपर Himachal Pradesh में। और एक क्वेश्चन प्री बेस है, आप थोड़ा सा सर्च कीजिएगा तो आपको मिलेगा कि एक स्कीम है उसके अंडर जो लोकल्स हैं उनको गाइड बनाया जाएगा और वो जो भी अपना कल्चर है या अपना ट्रैक है उसकी हिस्ट्री को वहाँ पर बताएंगे गाइड्स बन के। सो इस स्कीम का क्या नाम है? So that is it for today. लेकिन जाने से पहले मैं आपको दो क्वेश्चन देना चाहती हूँ, ठीक है। एक तो आ गया आपका कि what is the impact of new startups and recent technology on tourism economy of Himachal Pradesh, इसके ऊपर आपको लिखना है। uh, आप जो जो भी आंसर लिखेंगे आप मुझे भेज सकते हैं, I can check it for you. उसके अलावा एक ज़रूर थोड़ा गूगल कीजिएगा, एक स्कीम है जो हिमाचल गवर्नमेंट ने शुरू की, जो लोकल्स हैं उनको गाइड बनाया जाएगा, कोई भी ट्रैक है या कल्चरल हेरिटेज है पास में, वहाँ पर गाइड बन के वो लोगों को बताएंगे। सो उस स्कीम का क्या नाम है वो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। उसके अलावा एक और जो एक छोटी सी टिप है आप लोगों के लिए कि कोई भी चार्ट मत बनाइएगा। जैसे चार्ट बना देते हैं ना कि पॉजिटिव इंपैक्ट्स, ये चार पॉजिटिव इंपैक्ट्स, तो यूजुअली जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं वो लोग ये करते हैं, लेकिन HPPSC इसको ज़्यादा सपोर्ट नहीं करता है। लास्ट ईयर भी देखा गया इस तरीके के ट्रेंड, जिन लोगों ने इस तरीके के चार्ट्स या टेबल्स बनाए थे उनको ज़्यादा हेल्प नहीं मिला है। सो इसको अवॉइड कीजिए and write a very nice question.
So thank you very much, thank you for watching.